Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं पूजा और आज मैं आपके साथ एक बहुत ही खूबसूरत सा ब्लाउज़ का बैक नेक डिज़ाइन शेयर कर रही हूं, जिसे हम बैक से ओपन बनाएंगे। तो आप पिक में देख भी सकते हैं, मैंने पिक लगाई हुई है। इस तरीके का डिज़ाइन आज हम बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम अपने बैक पार्ट की कटिंग करेंगे ब्लाउज़ के। तो उसके लिए मैंने अस्तर को फोल्ड कर लिया है। एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है उसे साइड में निकालते हुए मैंने अपनी चेस्ट के फोर्थ पार्ट के अकॉर्डिंग अस्तर को फोल्ड कर लिया है। तो जितना हमारा चेस्ट का फोर्थ पार्ट है उसमें हम ढाई से तीन इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने बारह इंच लिया है और चेस्ट का फोर्थ पार्ट हमारा है साढ़े नौ इंच। तो अब इसके बाद हम नीचे से कपड़े को सीधा कर लेंगे, स्केल की हेल्प से लाइन बनाएंगे और इसे कट कर देंगे। अब देखिए कटिंग करने के बाद हम अपनी लंबाई का मेज़रमेंट ले लेंगे। तो यहाँ पर मैं साढ़े पंद्रह इंच का निशान लगा रही हूँ, क्योंकि मुझे साढ़े चौदह इंच का ब्लाउज़ तैयार चाहिए, इसलिए मैंने साढ़े पंद्रह इंच का निशान लगा लिया है। देखिए ये थोड़ा मैं लंबा बना रही हूँ ब्लाउज। अगर आप, आप लंबाई कम पहनते हैं तो अपनी लंबाई के अकॉर्डिंग आप निशान लगा सकते हैं। और देखिए यहाँ पर शोल्डर मैंने लिया है छः इंच और नीचे भी मैंने छः इंच का निशान लगा दिया है और आर्म होल भी मैंने लिया है छः इंच। तो इस तरह से निशान लगाने के बाद हम इसे सीधा कर देंगे। और अब हम अपनी चेस्ट का फोर्थ पार्ट लगाएंगे। तो ये यहाँ पर मैंने लिया है साढ़े नौ इंच। अब देखिए यहाँ पर मैं प्लेट का निशान लगा रही हूँ, तो चार इंच चौड़ाई पर और साढ़े दस इंच लंबाई पर मैंने प्लेट का निशान डाल लिया है, जो हमारे बैक पार्ट में प्लेट आएगी। अब देखिए हमें अपनी कमर का मार्क लगाना है। तो कमर हमारी है बत्तीस इंच, उसमें हम एक इंच प्लेट के लिए ऐड करके लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने नौ इंच का निशान लगाया है। तो इस तरीके से देखिए हमने डेढ़ इंच या दो इंच मार्जिन के लिए लेना है। अब देखिए बैक पार्ट की गोलाई के लिए आर्म होल में मैंने डेढ़ इंच का निशान लगाया है और इसको अब हम कट कर लेंगे। बैक बैक जो हमारा पार्ट है, बैक वाला पार्ट, उसकी मार्किंग हमारी हो चुकी है और बाकी की मार्किंग मैं आपको बाद में बताती हूँ। पहले आपको इतना करना है, बस इसे यहाँ से मार्किंग करके कट कर देना है। फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह के आपको इंटरेस्टिंग वीडियो और डिज़ाइनिंग आपको मेरे चैनल पर मिलती रहेगी। तो अब देखिए जो हमारा मेन फैब्रिक है ब्लाउज़ का, उसके ऊपर हम इस तरह से अस्तर वाले पार्ट को रखेंगे और इसके बराबर बिल्कुल सेम हम इसको भी कट कर लेंगे। पहले हम मार्किंग कर लेंगे और उसके बाद हम इसकी भी कटिंग कर लेंगे। तो इतना काम करने के बाद में हम इसका आगे का प्रोसीजर करेंगे, जो हमें इसमें नेक डिज़ाइन बनाना है। आप चाहे तो इसे साइड ओपन भी बना सकते हैं या फिर फ्रंट ओपन भी बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर इसे बैक ओपन बना रही हूँ।
तो इस तरह से देखिए हमने इसकी कटिंग कर ली है। कटिंग करने के बाद में देखिए ये हमारा मेन फैब्रिक हो गया और ये हमारा अस्तर वाला फैब्रिक हो गया। अब देखिए इसके ऊपर हम मार्किंग कर लेंगे अपने बैक डिज़ाइन की। तो उसके लिए मैंने पौने तीन इंच चौड़ाई लिया गले की और साढ़े तीन इंच लंबाई ली है और यहाँ पर एक राउंड शेप में हम नेक ड्रॉ कर लेंगे। अब देखिए मैंने यहाँ ढाई इंच का निशान लगाया और उसके नीचे फिर से ढाई इंच का निशान लगाया। अब जो नीचे वाला निशान है उसे मैंने तीन इंच बढ़ाया और नीचे से भी तीन इंच बढ़ाया। ध्यान से देखिएगा आप, इस तरह से यहाँ पर मैंने बॉक्स बनाया और इस तरह से यहाँ पर शेप दे दी जो ऊपर वाला हमारा मार्क था। अब देखिए अगर आप इसे फ्रंट ओपन बनाते हैं तो आप यहाँ से इसे बंद कर सकते हैं, नहीं तो आप इसे अगर बैक ओपन बना रहे हैं तो यहाँ पर हम इसे बो लगा लेंगे तो ये यहाँ से बंद हो जाएगा। तो इस तरीके से हम इसकी कटिंग कर देंगे। दोनों साइड में हम इसकी मार्किंग कर देंगे और प्लेट्स के निशान भी हम दोनों साइड में ड्रॉ कर लेंगे। अब देखिए हमने अपने जो मेन फैब्रिक है वो लेना है और इसकी सीधी साइड से सीधी साइड मिलाकर हमें इसके ऊपर इसे अच्छे से सेट करना है। देखिए इस तरीके से, और इसके किनारों पर हम सिलाई लगा देंगे। जो हमने शेप कट किया है वहाँ पर एक पैर के मार्जिन से हमें सिलाई लगानी है। देखिए इस तरीके से हमें पूरे में सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद हम इसे टर्न कर लेंगे तो ये हमारा उल्टी साइड में चला जाएगा। देखिए इस तरीके से मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा ली है। अब हम इसकी जो फैब्रिक है हमारा एक्स्ट्रा बीच में, इसे हम कट कर देंगे मार्जिन को छोड़ते हुए। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, बिल्कुल सिंपल तरीके से आप इसे बना लोगे, इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप फर्स्ट टाइम भी बनाओगे तो आप बिल्कुल वीडियो को फॉलो करते जाएं और इसे बनाते जाएं। तो देखिए इस तरीके से हम इसकी कटिंग कर देंगे। इस तरह के ब्लाउज़ के डिज़ाइन आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है और बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। आप लहंगे की ब्लाउज़ हो या फिर साड़ी की ब्लाउज़ हो, किसी भी तरह की ब्लाउज़ के साथ इसे वियर कर सकते हैं। अब देखिए जो हमारे कॉर्ने हैं वहाँ पर हम छोटे छोटे नॉचिस लगा देंगे और गले के राउंड में भी हम छोटे छोटे नॉचिस लगा देंगे, जिससे कि हमें इसे टर्न करने में आसानी हो। अब देखिए हम इसे इस तरह से पलट लेंगे तो हमारा ये रॉन्ग साइड में अस्तर चला जाएगा और जो मेन फैब्रिक है ये पलट कर ऊपर की तरफ आ जाएगा। तो किसी शार्प चीज़ की हेल्प से हम इसके कोने भी अच्छे से निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसे पलट कर तैयार कर लिया है और इसके कोने भी अच्छे से निकाल लिए हैं। अब हम इसे प्रेस कर लेंगे या फिर आप इसके ऊपर एक रफ स्टिच भी लगा सकते हैं। मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप रफ स्टिच से अच्छा है इसके ऊपर प्रेस ही करें तो ज़्यादा अच्छा है। अब देखिए हमें लेना है साड़ी का फैब्रिक। तो साड़ी यहाँ पर मेरी पिंक कलर की है, उसमें से मैंने ये एक पट्टी कट कर ली है। अब देखिए इस पट्टी को मैं इस तरह से डबल फोल्ड करूँगी और जितने इंच की हमें बेल्ट बनानी है पीछे जिससे हम बो बनाएंगे वो हमें यहाँ पर बनानी है। तो यहाँ पर देखिए मैं साढ़े तीन इंच की चौड़ाई रख रही हूँ। इस तरीके से डबल फोल्ड में साढ़े तीन इंच की चौड़ाई रखते हुए पूरे में मार्क करूँगी और इसकी कटिंग कर लूँगी।
इस तरीके से कटिंग करने के बाद अब हम इसमें इस तरीके से सिलाई लगा देंगे। देखिए सिलाई लगाकर हमने इसे तैयार कर लिया है और हमने इसे सेंटर से कट भी कर दिया है। दोनों पीस हमने अलग अलग कर लिया अपने। अब इनको भी हम सीधा कर लेंगे किसी चीज़ की हेल्प से और इसके कोने अच्छे से निकाल लेंगे और इसको भी हम आयरन कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आता है, मेरी वीडियो पसंद आती है और आपको ज़रा सा भी इंटरेस्ट है मेरी वीडियो में, तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरी वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए, जिससे कि मैं और अच्छे अच्छे डिज़ाइन आपके लिए लेकर आती रहूँ। तो देखिए इस तरह से हमने इसकी नोक निकाल ली है और अब हम इसके ऊपर आयरन कर लेंगे। दोनों पीस हमारे तैयार हो गए हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर पूरे को सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लिया था। आप चाहे तो इस तरीके से नीचे की तरफ रखते हुए भी इस पट्टी को सिल सकते हैं, लेकिन अच्छी फिनिशिंग के लिए आप यहाँ से थोड़ी-थोड़ी सिलाई ओपन कर सकते हैं और अंदर की तरफ आप इसे लगाकर सिल सकते हैं, जैसे मैंने सिलाया। तो देखिए मैंने अंदर की तरफ यहाँ से थोड़ी सिलाई निकाल कर और इसे अंदर की तरफ स्टिच कर लिया है। तो इस तरह से हमने हाफ इंच का नीचे की तरफ मार्जिन छोड़ा है और इसको पट्टी को लगाकर तैयार कर लिया है। और बैक नेक हमारा करीब तैयार ही है। अब हम इसमें ऊपर की साइड में यहाँ पर तीन हुक लगाएंगे, तो उसके लिए हमें यहाँ पर जो हमारी आई वाली पट्टी होती है वो लगानी होगी। तो ये देखिए जो गले में से हमारा फैब्रिक बचा था उसी में से मैं यहाँ पर एक छोटा सा पीस कट करूँगी। देखिए इस तरीके से मैंने एक छोटा पीस कट कर लिया है। इसको तीन तरफ से सिलकर मैं एक फोल्डेड पट्टी तैयार कर लूँगी बिल्कुल फिनिशिंग के साथ में। देखिए इस तरीके से। और अब आपको जिस साइड में भी, जिस साइड से भी आपको बंद करने में आसानी हो उस साइड में, जिस साइड में आपको आई लगानी हो उस साइड में आप इसको रखकर इसके नीचे स्टिच कीजिएगा। तो देखिए मैं इसको पहले रखकर देख रही हूँ कि मुझे किस साइड से आसानी रहेगी हुक लगाने में, क्योंकि ये बैक ओपन है, हमें बैक से बंद करना होगा। तो ये देखिए मैं इस साइड में इसे लगा दूंगी। तो यहाँ पर स्टिच कर देंगे हम इसे। तो देखिए स्टिच कर दिया है।
तो देखिए जो आई वाली हमारी पट्टी है उसे लगाकर हमने तैयार कर लिया है। अब जो हमारी बैक साइड में हमने प्लेट के निशान लगाए थे, हम प्लेट डाल लेंगे और अपने पूरे नेक के ऊपर हमें एक टॉप स्टिच लगा लेनी है इस तरीके से। और अपने जो अस्तर और मेन फैब्रिक है उसके ऊपर भी हम कच्ची सिलाई लगा लेंगे और बैक पार्ट में प्लेट डाल लेंगे जैसे हमने बताया। ये सब काम करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए टॉप स्टिच लगा लिया मैंने, बैक पार्ट में प्लेट डाल ली है दोनों साइड में और इसे अस्तर और मेन फैब्रिक को एक साथ जॉइंट कर लिया, स्टिच कर दिया एक साथ में। अब देखिए हम इसे फ्रंट पार्ट के साथ में स्टिच कर लेंगे।
फ्रंट पार्ट के साथ में स्टिच कर लिया है मैंने इसको और इसकी साइड फिटिंग जो है हमने लगा ली है। अभी हमने इसमें बाजू नहीं लगाई है, बाजू का डिज़ाइन भी मैं आपके साथ जल्दी शेयर करूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने हुक के बजाय अभी पिन लगाया हुआ है और जो हमने नीचे पट्टी लगाई थी उसका मैंने एक प्यारा सा बो बनाकर तैयार कर दिया है। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आपको ये बैक नेक डिज़ाइन मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स फिर मिलेंगे एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you, take care and bye bye.